फाइनली अंगर ने लाया सीरत का सबके सामने घिनावना चैरा वैल उसके बाद जो हुआ वो देखना बेहत लाजवाब है क्यूंकर जिस तरह से मनवीर का भर्म तूटा है सीरत को लेके और सभी घरवालों के सामने जिस तरह से सीरत जलील हुई है उसके बाद अब सीरत क्या करने वाली है यह सबसे बड़ा सवाल है तो शलिए देखते हैं आप सभी का मन पसंद सेरियल तेरी मेरी डोरिया के आने वाले अपिसोड में क्या कुछ नया होने वाला है हाला है कि हम सब इने पिसले एपिसोड में देखा था कि किस तरह से अंगत को फाइनली पता चल जाता है कि उसने जो अपनी दिल की बात साहिबा से की थी वो साहिबा नहीं बलकि वहां सीरत होती है और सीरत नहीं वो सारी बाते सुन लेती है जिसके बाद भी सीरत अंगत से य अंगद के सामने का र Iris को सब kardeş로 का सच्चाई सिरें जबाद सब zijn सामने सीरतु पि चिलने और और आपती है कि आखिर तुम सीरतों जिदीर पे इतना क्यों चिला रहे ह। के सामने घरवालों के लाता है और घरवालों से सीरत का सच्चाई बताता है लेकिन इसके बाद जो हुआ वो देखना और भी ला जवाब है वैले सेरियल का लेटिस ट्राक सामने आ चुका है अंगत सब के सामने सीरत पे चिलाता है और चीकता है जिसके बाद साहिबा पूछत सीरत से आखिर क्या है सचाई जिसके बाद सीरत अपनी ही जुबानी अपनी ही गलतियों को सबके सामने बताती है और फिर मनवीर उसे सबके सामने घीतमाचा लगाती है क्योंकि मनवीर को यह लगता है कि सीरत साहिबा से बहतर है और वो अंगत की दुलहन उसे बनाना चाहती लेकिन अब तो मनवीर का ये भरम तूट चुका है और उसका सपना जो था वो भी तूट चुका है क्योंकि मनवीर और साहिबा जिस तरस थे एक दूसरे के देखना भी पसंद नहीं करती थी वैसे में अब मनवीर साहिबा को बेहत पसंद करने लगी है और वो अब अंगत के पास उसे रहने के लिए रिक्वेस्ट करती है क्योंकि कुछ देर पहले ही उसने साहिबा से जबरन डिवोस पेपर पर सिगनेशर करानी की कोशिश करती लेकिन अब मनवीर खुद साहिबा को कहती है कि तुम मेरे बेटी को तलाक नहीं दे सकती वैल लेकिन अब ये देखना बेहत लाजवाब होगा कि क्या सच में अंगद और साहिबा का डिवोस नहीं होगा और मनवीर फिर से इनकी शादी कराएगी और एक अंगद का खुशहाल फैमिली फिर से शुरू होने वाला है वैल इस वीडियो पर आप सभी का क्या राह है हमें कमेंट के जरी जरूर बता करें